नमस्कार दोस्तों, Technical Suvidha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम LG company का top load washing machine repair करने वाले हैं। इस मशीन को मैं आपको डायरेक्ट स्पिन मोड पे चला के दिखा रहा हूँ। जब भी हम मशीन को स्पिन मोड पे चलाते हैं तो सबसे पहले मशीन क्या करती है, उसके अंदर जितना भी पानी भरा हुआ है वो पानी पहले ड्रेन हो जाता है और पूरा पानी ड्रेन होने के बाद स्पिन स्टार्ट होता है, यानी कि जो ड्रम है वो घूमना स्टार्ट होता है। मैंने मशीन को स्पिन मोड में डाल के स्टार्ट बटन को ऑन कर दिया है, लेकिन पानी ड्रम से बाहर नहीं निकल रहा है और जब तक पानी पूरा बाहर नहीं निकलता तब तक स्पिन की प्रोसेस जो है ये पूरी नहीं होती है, यानी कि ड्रम घूमने को स्टार्ट नहीं होता है। तो सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि पानी ड्रेन क्यों नहीं हो रहा है, इसलिए सबसे पहले मैं सप्लाई को ऑफ़ कर देता हूँ और मशीन को पीछे से खोल के हम देख लेते हैं कि ड्रेन सिस्टम में क्या प्रॉब्लम हो गई है। पानी ड्रेन न होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। एक तो ये कारण हो सकता है कि इसका जो ड्रेन मोटर है ये काम नहीं कर रहा है। दूसरा कारण ये भी हो सकता है कि ड्रेन मोटर सही है लेकिन ड्रेन मोटर तक सप्लाई नहीं पहुंच रही है। और तीसरा कारण ये भी हो सकता है कि जो ड्रेन पाइप है वो कहीं ब्लॉक भी हो सकती है। तो बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं पानी ड्रेन न होने के। तो मैं यहाँ खोल के आपको दिखा रहा हूँ कि इसमें किस वजह से पानी बाहर नहीं निकल रहा है। सबसे पहले यहाँ देखिए, ये जो वाइट कलर की है ये इसकी ड्रेन मोटर है और ये जो रॉड है इस रॉड की मदद से ये ड्रेन मोटर पानी का जो वॉल है उसको खींचती है, तब पानी बाहर निकलता है। तो जब भी मैं मशीन को ऑन करता हूँ तो इस रॉड की मोमेंट आपको दिखाई देगी। यहाँ देखिए, मैंने मशीन को ऊपर से ऑन करने के लिए बोला है। अब यहाँ देखिए, जैसे ही हम मशीन को स्टार्ट करते हैं तो इस रॉड की मोमेंट देखो, ये जो ड्रेन मोटर है ये वॉल को यहाँ अपनी ओर खींच रहा है, ठीक है। इसका मतलब ड्रेन मोटर जो है ये काम कर रही है। और जैसे हम ऊपर से मशीन को बंद कर देते, देखो वापस ये पीछे आ गया रॉड। इसका मतलब इसका जो ड्रेन मोटर का फंक्शन है ये पूरी तरह से ओके है, फिर भी पानी ड्रेन नहीं हो रहा है। इसका मतलब इसमें हो सकता है कि इसका जो ड्रेन पाइप है वो कहीं ना कहीं चोकअप भी हो सकता है, या फिर इसका जो ड्रेन वॉल है उसमें भी चोकअप हो सकता है। तो सबसे पहले मैं इस ड्रेन वाली पाइप को निकाल के अलग से रख देता हूँ और अंदर की साइड ड्रेन पाइप का जो ये ब्लैक पोर्शन है उसको खोल के एक बार चेक कर लेते हैं।
देखिए इसके अंदर कुछ मेरे हाथ को लग रहा है। यहाँ देखिए इस पाइप के अंदर एक कॉइन्स फंसे हुए हैं और जिसकी वजह से ये पानी आगे नहीं पास हो रहा है। हो सकता है इसमें और भी कॉइन्स वगैरह वगैरह हो सकते हैं। तो एक बार क्या करते हैं, हम इस ब्लैक पाइप को साइड में रख के मशीन को ऑन करते हैं और देखते हैं कि ड्रेन वॉल ऑपरेट हो रहा है कि नहीं और पानी बाहर आ रहा है कि नहीं। ठीक है, तो एक बार हम मशीन को ऑन करते हैं। यहाँ इधर देखिए ड्रेन मोटर की तरफ ड्रेन मोटर ऑपरेट हो रही है और ड्रेन वॉल से पानी भी बाहर ड्रेन हो रहा है। मतलब यहाँ तक का जो पोर्शन है ओके है। अभी जो प्रॉब्लम हमको मिला है ये ब्लैक पाइप के अंदर देखो यहाँ और एक कॉइन आपको दिख रहा है, यानी कि इसमें और भी कॉइन्स हो सकते हैं। कपड़े जब हम मशीन में डालते हैं तो कभी कभी पैंट में, शर्ट में, पॉकेट में जो कॉइन्स रहते हैं वो गलती से कपड़े में रह जाते हैं और वही कॉइन्स आगे जाके इस तरह से ड्रेन पाइप में अटक के ये पानी यहाँ ब्लॉक होता है। और फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में इस तरह का प्रोग्राम होता है कि जब तक पूरा पानी बाहर नहीं निकलता है तब तक स्पिन का प्रोसेस स्टार्ट नहीं होता है। अब इस मशीन का पानी बाहर क्यों नहीं आ रहा था, इसका सॉल्यूशन हमें मिल गया है। तो वापस मैं मशीन को जोड़ देता हूँ और एक बार मशीन को चालू करके भी देखेंगे कि इसका पानी जो है पूरा ड्रेन होने के बाद स्पिन प्रोसेस होती है कि नहीं, यानी कि उसका जो ड्रम है वो घूमने लगता है कि नहीं, वो भी एक बार देख लेना है। ठीक है, तो मैंने मशीन को वापस चालू कर दिया है। मशीन में शुरू में मैं पहले थोड़ा पानी भर दूंगा, इसलिए थोड़ी वॉश की प्रोसेस हमें करनी होगी ताकि मशीन के अंदर थोड़ा पानी इकट्ठा हो जाए और उसके बाद हम मशीन को डायरेक्ट स्पिन मोड पे डाल के एक बार वापस चेक कर लेते हैं। अब मशीन को मैंने वॉश मोड पे चालू किया है। अब यहाँ देखिए, यहाँ मशीन के अंदर पानी भरने को स्टार्ट हो गया है। थोड़ा पानी भरने के बाद हम मशीन को स्टॉप करेंगे और वापस स्पिन मोड पे इसको चला के देखने वाले हैं। ठीक है, तो दोस्तों हमें टेस्टिंग के लिए जितना ज़रूरी है उतना पानी ड्रम के अंदर भर चुका है। अब मैं मशीन को स्टॉप करके वापस स्पिन मोड पे चला के देखने वाला हूँ ताकि हम ये पता कर सकें कि जब पानी पूरा ड्रेन हो जाता है तो ये जो स्पिन का जो ड्रम है वो घूमता है कि नहीं, वो भी एक बार हमें देखना है। तो मैंने मशीन को वापस ऑन किया है स्पिन मोड पे। यहाँ थोड़ी पाइप से आवाज़ भी आ रही है, पानी ड्रेन हो रहा है और जैसे ही पानी पूरा ड्रेन हो जाएगा तो ये पूरा ड्रम स्पीड से घूमना चाहिए। जब तक ये पूरा पानी ड्रेन नहीं होता है तब तक थोड़ा मैं वेट करता हूँ।
तो दोस्तों देखिए यहाँ ऑलमोस्ट पानी ड्रेन हो चुका है। अब देखिए यहाँ ये ड्रम स्टार्ट हो गया, यानी कि इसकी जो स्पिन की प्रोसेस है वो अभी परफेक्ट चल रही है। ये प्रोसेस बंद पड़ी थी क्योंकि इसका जो पानी बाहर जाने का रास्ता था वो बंद हो चुका था, तो इसमें कॉइन अटके थे जो हमने निकाल दिए हैं। तो ये मशीन अभी परफेक्ट काम करने लगी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिए और आपके सुझाव भी हमें भेजते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।